नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त Kuldeep Singh. दोस्तों, इस वीडियो में चवालीस चालीस ऑडियो बोर्ड के कनेक्शन करने वाले हैं, तो बने रहिए हमारे साथ में। यह है दोस्तों डबल IC का ऑडियो बोर्ड। तो चलिए कनेक्शन करना स्टार्ट करते हैं। तो कनेक्शन शुरू करते हैं वॉल्यूम से, जिसका नंबर है हंड्रेड के। ये सिक्स पिन का वॉल्यूम है। तो इस वॉल्यूम में क्या करना है, ये दो पिनें आपस में जोड़ लेनी है, क्योंकि ये जो पिन है वो ग्राउंड की पिन होती है, इसलिए दोनों ग्राउंड पिन आपस में इस तरह से जोड़ लेना है। तो चलिए अब इसको सोल्ड कर लेते हैं। इसमें देखिए काले रंग का वायर लगा करके इसको सोल्ड कर लिया है। तो इस वायर को लगाना है ग्राउंड में। देखिए यहाँ से ये ट्रैक देखिए यहाँ से निकल कर आई है, जो ग्राउंड की पिन है यहाँ से यहाँ पे, तो यहाँ पर इसको लगा देते हैं। मतलब ग्राउंड जहाँ भी हो कहीं भी आप इसको लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इसको सोल्ड कर दिया इस तरह से। अब कनेक्शन करेंगे ऑडियो की। तो चलिए ऑडियो के वायर में लगाएंगे दो लाल रंग के वायर, दोनों लाल रंग के वायर लगाएंगे वॉल्यूम के बीच वाली पिनों में। देखिए एक अप में और एक डाउन में, मतलब दोनों वॉल्यूम की पिनों में दोनों लाल वायर लगा लेना, क्योंकि डबल पिन का वॉल्यूम है और डबल चैनल का ही ऑडियो बोर्ड है। तो इस तरह से दोनों ऑडियो के वायर लगा लिए हैं। अब देखिए इधर से दो नंबर की जो पिन होती है वो होती है ऑडियो पिन। देखिए चवालीस चालीस में जो दूसरे नंबर की पिन है, यहाँ से यहाँ रेजिस्टेंस द्वारा यहाँ से यहाँ पर ऑडियो आ गई है। और इसी तरह से दूसरे जो IC के यहाँ से यहाँ पे, मतलब एक वायर को यहाँ पर सोल्ड कर लेना है और दूसरे वायर को यहाँ पर सोल्ड कर लेना है। उसके बाद में लगाएंगे दो कत्थई कलर के वायर, ये लगाएंगे मेन वॉल्यूम के इनपुट वाली पिनों में। देखिए जो दो पिनें बची हुई हैं इनपुट की पिनें हैं, तो चलिए इसको भी सोल्ड कर लेते हैं। इस तरह से बारी बारी से दोनों पिनों को सोल्ड कर लेना है। देखिए दोनों वायर दोनों पिनों में इस तरह से सोल्ड कर लिए हैं। अब इन दोनों वायर के कनेक्शन होंगे ऑडियो प्लेट के इन दो पॉइंट में। देखिए एक यहाँ पर एक यहाँ पर। तो चलिए इसको भी सोल्ड कर लेते हैं। इस तरह से देखिए दोनों पिनों को सोल्ड कर लिया है। तो इस तरह से जो मेन वॉल्यूम है उसके कनेक्शन कंप्लीट हो गए हैं। अब चलिए बेस और ट्रेबल के वॉल्यूम के भी कनेक्शन कर लेते हैं। तो दोस्तों बेस और ट्रेबल के वॉल्यूम के लिए एक ही तरह कनेक्शन करेंगे, जैसे कि इसमें लिया है सफ़ेद नारंगी पीला वायर। तो सबसे पहले इन्हीं तीन वायर को सोल्ड कर लेते हैं। सबसे पहले सफ़ेद रंग का यहाँ से स्टार्ट करेंगे नंबर एक से। तो इसमें लगाएंगे सबसे पहले सफ़ेद वायर, उसके बाद नारंगी वायर, उसके बाद पीला वायर। नंबर बाय नंबर लगाना है इस तरह से। तो तीनों वायर को ज्वाइंट कर लिया। उसके बाद में क्या करना है, बिल्कुल इसी तरह के तीन वायर और लेना है। देखिए तीन वायर लिए हैं बिल्कुल सेम कलर, क्योंकि इनमें कनेक्शन करने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो इसमें क्या करना है, तीन पिनें यहाँ से छोड़नी है। उसके बाद में चार पाँच छः में कनेक्शन करना है। बिल्कुल उसी तरह से करना है। सबसे पहले सफ़ेद वायर, उसके बाद में नारंगी वायर और उसके बाद में पीली वायर। तो इस तरह से छः वायर के कनेक्शन हो गए हैं, जो कि लगाएँगे बेस के वॉल्यूम में। देखिए ये भी दोस्तों हंड्रेड के का वॉल्यूम है। तो चलिए इसके भी कनेक्शन कर लेते हैं। तो इसके कनेक्शन शुरू करते हैं इस वाली पिन से। सबसे पहले मैं सफ़ेद वायर के कनेक्शन उसी तरह से करना है, उसके बाद में नारंगी वायर के और उसके बाद में पीली वायर के। तो देखिए तीन वायर के लग गए हैं, बिल्कुल इसी कलर के वायर ये हैं, तो इसके भी इसी तरह से करने हैं, सफ़ेद वायर, नारंगी वायर और फिर बाद में पीला वायर। तो इस तरह से कनेक्शन करने में थोड़ा प्रॉब्लम कम होता है, इस तरह से आसानी से कनेक्शन हो गए हैं बेस के वॉल्यूम के। अब वॉल्यूम की बारी है ट्रेबल का वॉल्यूम, तो उसमें भी दोस्तों सेम कलर के वायर लगाने हैं। तो इस तरह से बैगनी, स्लेटी, नीला वायर लिया हुआ है ट्रेबल के लिए। तो यहाँ से स्टार्टिंग करेंगे पहले बैगनी वायर, उसके बाद में स्लेटी वायर और उसके बाद में नीला वायर। तो इस तरह से तीन वायर लगा दिए हैं। बिल्कुल इसी तरह से जो तीन पिनें आगे बची हुई हैं उनमें भी इसी तरह से लगाना है। बैगनी वायर, उसके बाद में स्लेटी वायर, उसके बाद में नीला वायर। तो इस तरह से छः वॉल्यूम के और कनेक्शन हो गए हैं। अब इसके भी चलिए कनेक्शन कर लेते हैं। ये भी हंड्रेड के का वॉल्यूम है, तो चलिए इसके भी कनेक्शन कर लेते हैं। इसके भी बिल्कुल सेम तरह से लगाना है। सबसे पहले बैगनी वायर, उसके बाद में स्लेटी वायर और उसके बाद में नीला वायर। तो इस तरह से देखिए तीन वायर लगा दिए हैं और बिल्कुल इसी तरह से जो दूसरे ट्रेवल के वायर हैं उसी तरह से लगाने हैं। देखिए जैसे कि ऊपर लगे हुए हैं वैसे ही इसमें नीचे लगाना हुआ है। देखिए सेम सेम लगाना है, बैगनी स्लेटी, उसके बाद में फिर से नीला वायर। तो इस तरह से तीन वायर ऊपर और तीन वायर नीचे, मतलब छः वायर के कनेक्शन बड़ी आसानी से हो गए हैं। तो इस तरह से जितने भी वॉल्यूम थे, मतलब तीन वॉल्यूम थे, तीनों वॉल्यूम में पूरे कनेक्शन हो गए हैं। उसके बाद में बारी आती है स्पीकर की। देखिए तीसरी पिन और पांचवीं पिन, ये वायर होते हैं स्पीकर के, तो इनको भी सोल्ड कर लेते हैं। देखिए पीले वायर लिए हुए हैं स्पीकर के लिए, तीसरी पिन और पांचवीं पिन उस साइड से। चलिए इसमें स्पीकर में वायर इसके लगा लेते हैं। एक लाल में लगाना है, ये दोस्तों स्पीकर का सॉकेट है, और एक काली वाली पिन में लगाना है। तो इस तरह से इसके कनेक्शन कर लिए हैं। इसी तरह से दूसरी IC के भी कनेक्शन कर लेते हैं। तो इसमें लेंगे दो हरे वायर, इसको भी लगाना है तीसरी पिन में और पांचवीं पिन में। देखिए ये तीसरी पिन और ये पांचवें नंबर की पिन। तो इस तरह से इसमें लगा दिए हैं। अब यही दोनों वायर लगाने हैं दूसरी साइड में। देखिए स्पीकर सॉकेट के दूसरी साइड में, मतलब दोनों लेफ्ट राइट के स्पीकर के कनेक्शन इस तरह से कर लेना है। मतलब दोनों स्पीकर लेफ्ट और राइट के कनेक्शन इस तरह से कर लिए हैं। तो अब बारी आती है ब्लूटूथ पैनल की। तो चलिए इसके भी कनेक्शन कर लेते हैं।
तो इसमें दोस्तों क्या करना है, जहाँ पर देखिए सबसे पहले एक लगा देना है इसमें ग्राउंड की वायर। ग्राउंड की वायर इसलिए लगाना है क्योंकि इसमें जो नॉइस आती रहती है वो नहीं आएगी। तो इसको लगा देंगे ग्राउंड की पिन में, कहीं भी लगा देंगे, मतलब यहाँ से यहाँ तक ग्राउंड है तो ग्राउंड की इस पिन में इसको जॉइंट कर लेते हैं। तो इस तरह से इसको सोल्ड कर लिया है। उसके बाद में सबसे ज़्यादा सावधानी से लगाना है वो यही वायर लगाना है। देखिए इसमें लिखा हुआ है एक तरफ पाँच वोल्टेज, एक तरफ ग्राउंड, तो इसको अलग अलग कर लेते हैं। देखिए जो दो पिन का सॉकेट लगा हुआ है उसमें ये वाली पिन है पाँच वोल्टेज, तो इसको बहुत ध्यान से लगाना है। देखिए ये है बारह वोल्टेज, ये है ग्राउंड, ये है पाँच वोल्टेज, तो इस पिन में इसको सोल्ड कर लेना है। मतलब ये पाँच वोल्टेज के वायर हैं, बिल्कुल सही तरह से सोल्ड कर लेना है। उसके बाद में ये है ग्राउंड, तो इसको बीच वाली जो ट्रांजिस्टर लगा हुआ है अठहत्तर जीरो पाँच, उसके बीच वाली पिन में इसको सोल्ड कर लेना है इस तरह से। मतलब ये वायर उल्टे नहीं लगने चाहिए। उसके बाद में जो थ्री पिन का सॉकेट है, ये थ्री पिन का सॉकेट है, तो इसके कनेक्शन कर लेते हैं। इसके देखिए यहाँ से स्टार्ट करेंगे वन, उसके बाद में ये ग्राउंड, उसके बाद में लेफ्ट वायर, मतलब लेफ्ट और राइट और बीच वाला ग्राउंड। तो इस तरह से तीनों वायर के कनेक्शन इसके भी कर लिए हैं। अगर आप 12 वोल्टेज बैटरी से चलाएंगे तो देखिए ये वाला प्लस और ये वाला माइनस, मतलब ये माइनस और ये प्लस, मतलब दोनों वायर आपको लगा लेना है बैटरी के लिए। अगर लेकिन मैं इसमें कनेक्शन नहीं करूंगा बैटरी के। तो उसके बाद में कनेक्शन करेंगे ट्रांसफार्मर के। ये है जीरो बारह दो एम्पियर का ट्रांसफार्मर, तो इसके भी कनेक्शन कर लेते हैं। इसके कनेक्शन होंगे देखिए पिन नंबर एक यहाँ पर, और उसके बाद में एक वायर के करना है यहाँ पर। तो इस तरह से ट्रांसफार्मर कनेक्शन हो गए हैं। उसके बाद में थोड़ा जूम कम कर लेते हैं, उसके बाद में इसको चेक करके दिखाते हैं। तो बारी बारी से सभी चीज़ों को लाइन से लगा लेते हैं इस तरह से। उसके बाद में यह है बिजली का बोर्ड, तो चलिए बिजली के बोर्ड में ट्रांसफार्मर के वायर को लगा देते हैं इस तरह से। तो इसमें देखिए पैनल में करंट आ गया है, जो ब्लूटूथ पैनल है इसमें करंट आ गया है। तो चलिए अब इसको चेक करके दिखाते हैं। तो उसके बाद में सबसे पहले स्पीकर को और लगा लेते हैं, क्योंकि स्पीकर अभी नहीं लगाया हुआ है। तो इस तरह से उसको भी लगा दिया है। तो इस तरह से आवाज़ आना शुरू हो गई है। चलिए अब दूसरे IC में भी लगा करके दिखा देते हैं। देखिए दूसरे चैनल की IC, इसमें भी देखिए आवाज़ आना शुरू हो गई है।
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness. A reflection of the emptiness, hilarious, superior. Get off of me. This ain't no humble brag. I want you to hear words you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got. It was built to last. Yeah.
दोस्तों हम आपके लिए इतनी मेहनत करके वीडियो बनाते हैं, तो वीडियो को आप एक लाइक ज़रूर कर देना। अगर वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। धन्यवाद दोस्तों।